स्टेडियम लोग सिक्स को टवड़के है वो करें चुंट दी वालकूम तो अनाद एपिसोड आप बोल्यूद इस वीक पॉल्नी प्राभास हाज दे रेंज तो लिफ्ट दे वेट ओफ दिस फिल्म आप दे क्यारेक्टर में जभी भी प्रावास याने के डालिंग का नाम आत नहीं बनाईंगे यानिके सिर्फ और सिर्फ याने केवल प्रावास यू के पेबल मैं इस फिल्म को करने के लिए अश्मिन नाग जो प्रावास की 21st फिल्म बनाने वाले हैं उन्होंने भी बहुत बड़ा स्टेट्मेंट दिया है कि उनली प्रावास हाज रेंज इसे मैं आपको पिछले एपिसोड में बताया है प्रावास 21 फिल्म के बारे में जो के पैन वर्ल्ड फिल्म होने वाली है यह वो नेक्स्ट फिल्म होगी जो वो 20th फिल्म जो उनकी है इसका टेंटेटेटल नाम है जान पूजा हेगडे के साथ वो जब रिलीज हो जाएगी हूस के बाद वो इस फिल्म का का म शुरू करने वाले था यानि के 2020 के end में वो इस फिल्म के काम शुरू करने वाले थी और यह फिल्म REALLY ओने वाली थी 2021 के end में अनि 21 में प्रावास की पान वर्ल्न्व्ल 572 थी and guys now today I have some really exciting news for all of you Prabhas your 21st film it's gonna be a science fiction drama yes my brother it's gonna be a science fiction drama adventure film and guys the basic premise of this film that will be time travel literally speaking guys how do you know how do you do it? you know south man all that stuff the level the scale Kenny Bates, the action directors stage, sujit, in people which kind of mountain out of the world action sequence you know flying suit action sequence chase, amazing film especially in Bihar, Odisha almost 150 net business India and now time travel in my mind Pravask का नाम सुनते और time travel का concept सुनते हुई excitement reaches at another level this film will be a science fiction drama high on VFX and a time travel element अब गैस इस फिल्म का बेसिक प्रिमाइस रहेगा यहाँ पर जितने भी इस फिल्म के यह लोग different time zone में जाते वे दिखाई देंगे के इस तरह से अलग अलग time zones में इन characters को किन किन प्रकार की problem से गुजरना पड़ता है यह इस फिल्म में दिखाई जाएगा वरफाइस आज के समाने में जभी भी कोई फिल्म अनौन्स होती है तो यहाँ पर दिखाई पड़ो कौन का नाम पहले आ जाता है कि दिखाई को को करने वाली है दिखाई को यह फिल्म करने वाले लेकिन असलियत बाढ़ में कुछ और ही निकलती है लेकिन इन reality तिस फिल्म हाज बीन ओफ़र्ड टू डिपिका पड़ुकॉल अब यह उन पर डिपेंड करता है कि वह आफबीट फिल्म करते रहेगी अपनी पूरी जिंदगी भर या फिर वापस से में लीग फिल्म जैसे के चन्ने एक्स्प्रेस हैपी न्यू यह यह यू नो मसाला एंट इसके डेक्टर है अश्मिन नाग ने कहा है नोबड़ी एकसे प्रवास कें डू दू इस फिल्म से और बढ़ते जाती है और यह एक पैन वर्ल्ड फिल्म होने वाली है जैसे यह से इस पर और अप्डेट आते जाएगी मैं आपको बताते रहूंगा प्रवास से अश्मिन जा इस फिल्म के स्क्रिप्स अन इस फिल्म की स्टुरी को लेकर यह से भी उप्डेट और आती है इस फिल्म के बारें में आयम रिले एक्सइड़ अपुए क्योंक्ट लिए रजी स्पीगिंग अगा इस प्रकार का लेवल एंग डालिंग दालिंग से चैनल पर इस अर्या और आए नहीं आए जाए इसके आए झालु कि आए ए से चाहिए जाए ते चूल माँ